आज की वीडियो में आपका स्वागत है। 2019 की एक फ्रेंच फ़िल्म के लिए आज ही हमें फॉलो करें, जिसका नाम है If I Were a Rich Man. शुरू करने से पहले अपना ध्यान रखें और ख्याल रखें। आगे स्पॉयलर्स है। जैसे ही फ़िल्म शुरू होती है, सूर्योदय के समय सैंटी अपनी वैन के अंदर नींद से जाग जाता है। एक पुलिस वाली जिसका नाम है बेगोना, वह सैंटी को उठाती है और सैंटी को याद दिलाती है कि वह पोर्ट हार्बर के पास अपनी वैन पार्क नहीं कर सकता है। सैंटी अपनी नौकरी के लिए देर से आता है और उसका एम्प्लॉयर रोमुलो उसे उसकी लास्ट सैलरी देता है। जाने से पहले उसे पहले आज का बाथरूम साफ करना होता है, बाद में दिन में वह ड्राइव के लिए जाता है, लेकिन पेट्रोल ख़त्म हो जाता है। सैंटी पास के स्टेशन तक जाता है और वहाँ काम कर रहे अपने दोस्त पेड्रो से बात करता है। वह अपने जल्द ही आने वाले क्लास रीयूनियन के बारे में उसे बताता है, लेकिन सैंटी कहता है कि वह वहाँ पर नहीं जा सकता। वह अपनी अलग हो चुकी पत्नी मेट के साथ कानूनी बैठक में जाने का विकल्प चुनता है। मीटिंग में जोड़े को सूचित किया जाता है कि वे अपने आगामी तलाक पर अपनी एसेट्स को स्प्लिट करेंगे। मेट जानना चाहती है कि तलाक कितनी जल्दी वैध होगा, लेकिन यह सुनकर चौंक जाती है कि इसमें महीने लगेंगे। सैंटी और मेट एक साथ निकल जाते हैं, लेकिन मेट अचानक अलग हो जाती है। सैंटी एक स्टॉल मालिक के साथ बातचीत में शामिल हो जाता है और एक लॉटरी टिकट खरीदता है। वह अपनी सिगरेट के साथ टिकट लगाता है और निकल जाता है। बाद में शाम को सैंटी की मुलाकात एक और दोस्त मार्कोस से होती है। पेड्रो भी आता है और इस बारे में शो ऑफ करने लगता है कि वह किसी फ़ंक्शन में गया और महिलाएँ उसे पसंद करती थी वहाँ पर। सैंटी मेट को उसकी क्लासमेट मारियो के साथ एक पल साझा करते हुए देखता है। मेट आती है और बताती है कि वह सुपरमार्केट में उसकी नौकरी पर मारियो उसका नया बॉस है। सैंटी को वास्तव में जलन होती है, लेकिन वह चला जाता है। सैंटी और उसके दोस्त स्थिति के बारे में तब तक हँसते हैं जब तक कि वे मेट के साथ मारियो पर एक और नज़र नहीं डालते। दूसरी तरफ़ मेट अपनी दोस्त लोरेना के साथ मारियो और उसके रिलेशन के बारे में बात करती है। उसने अपने माता पिता को तलाक के बारे में नहीं बताया है, ना ही उसने पूरी तरह इसको स्वीकार करा है। बाद में रात में सैंटी अपने घर आता है और सोफे पर चला जाता है। उसे अपना टिकट याद नहीं रहता और वह उसे फेंक देता है। अगले दिन लॉटरी के बारे में रेडियो सुनकर सैंटी स्नान करना शुरू कर देता है। उसे आखिरकार वह टिकट याद आ गया जो उसने खरीदा था और उसे खोजने के लिए कूड़ेदान में दौड़ता है। बहुत देर खोजने के बाद वह उसे ढूंढता है और खुशी से चिल्लाता है। सैंटी खुशखबरी सुनाने के लिए मेट को फ़ोन करता है, लेकिन वह जवाब नहीं देती। वह उसे देखने के लिए ड्राइव करता है, लेकिन वह मेट और मारियो से मिलता है। उसे लगता है कि वे किस कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी में मेट मारियो को किस करने से दूर कर देती है। सैंटी बैंक में 25 मिलियन यूरो को जीतने वाली टिकट को कैश में करवाने के लिए जाता है, लेकिन घबरा जाता है और चले जाने की कोशिश करता है। बैंक मैनेजर डेमियन उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन सैंटी वहाँ से भाग जाता है।
सैंटी चौंक जाता है क्योंकि डेमियन उसे अपनी वैन में दिखाई देता है, जो सैंटी को उसके द्वारा जीते गए पैसों के बारे में फाइनेंशियल एडवाइस देता है। फिर बेगोना द्वारा सैंटी को रोक लिया जाता है, जो उसे उसकी खराब ड्राइविंग के बारे में ज्ञान देना शुरू कर देती है। डेमियन बीच में आता है, यह खुलासा करते हुए कि सैंटी ने लॉटरी जीती है। यह सुनकर बेगोना सैंटी को बधाई देती है और चली जाती है। दोपहर के भोजन के दौरान डेमियन सैंटी को फाइनेंशियल मैटर्स में सलाह देना जारी रखता है। डेमियन सैंटी से उसकी पर्सनल लाइफ के बारे में पूछता है और सैंटी को सूचित करता है कि तलाक के होने पर उसे अपनी जीत का आधा हिस्सा मेट को देना होगा। डेमियन ने सुझाव दिया कि वह सैंटी तलाक ना होने तक मेट से लॉटरी जीतने वाली बात छुपाए रखे। सैंटी मेट से झूठ नहीं बोलना चाहता, जो मारियो के साथ दिखती है। सैंटी को फिर से जलन होती है और वह मेट को बेवकूफ़ बनाने के लिए सेवक होने का नाटक करता है। जैसे ही वह निकलती है, डेमियन वापस आता है और सैंटी तैयार हो जाता है मेट से इस बात को छुपाने के लिए। कुछ दिनों बाद सैंटी मारियो को देखने जाता है, जिसे एक नई ऑफर करी गई थी जॉब। चर्चा के दौरान वे आपस में लड़ाई कर लेते हैं, लेकिन सैंटी को शेल्फ स्टॉकर की नौकरी मिल जाती है। उसके बाद सैंटी कुछ नए कपड़े और एसेसरीज को खरीदने के लिए जाता है, ताकि उसके पैसे का कुछ यूज़ हो सके। एक दुकान से निकलते समय सैंटी ने मारियो और उसके परिवार को शॉपिंग सेंटर में देखा। वह पास की एक दुकान में भाग जाता है और वर्कर से उसे छिपाने के लिए कहता है। सैंटी फिर घर वापस चला जाता है, अपना नया सामान छुपाता है। सैंटी अपने घर के आसपास जश्न मनाना शुरू कर देता है, लेकिन मेट के अचानक से घर आ जाने के कारण उसे कम कर दिया जाता है। मेट आती है और सैंटी से सुपरमार्केट में अपनी नई नौकरी के बारे में बताती है। सैंटी अपने कपड़े छुपाने की कोशिश करता है और मेट को देखता है, जिसे संदेह की कि कुछ गड़बड़ है। उस शाम सैंटी एक बहुत ही फैंसी होटल रेस्टोरेंट में जाता है, जिसे डेमियन ने उसके लिए रिजर्व किया था। सैंटी के दोस्त उसके बारे में पूछते हैं, लेकिन वह उन्हें अनदेखा कर देता है। जब उसे खाना परोसा जा रहा था, उसने कमरे में क्रिस्टीना नाम की एक युवती को देखा और वे एक दूसरे को देखकर मुस्कुराए। कुछ समय बाद मार्कोस और सैंटी पेड्रो को सर्फिंग के लिए जाते हैं। बीच पर वे लहरों का आनंद लेते हैं क्योंकि वे सभी अच्छे सर्फ का आनंद उठाते हैं। वे ज़मीन पर वापस आ जाते हैं और मार्कोस सुझाव देता है कि कुछ ड्रिंक्स लेते हैं, लेकिन सैंटी झूठ बोलता हुए कहता है कि उसके पास पैसे नहीं हैं। टॉपिक लॉटरी में बदल जाता है। पेड्रो और मार्कोस विजेता के बारे में खराब बातें कर रहे हैं, लेकिन वे यह नहीं जानते कि विजेता उनके ठीक बगल में बैठा है। सच को छिपाने की कोशिश करते हुए सैंटी ने अपना बचाव किया और कहा कि उनके सवालों को दबा देता है जैसे ही वह एक मजाक के रूप में जीता था। तीनों मारियो को समुद्र तट पर देखते हैं और खाने पीने के लिए जाते हैं और उसे सर्व करते हुए देखना जारी रखते हैं। उन्हें नहीं पता था कि मारियो एक बहुत अच्छा सर्फर है।
ड्राइव ब्रेक के दौरान तीनों ने मारियो के कौशल को कम करने की कोशिश की, यह दावा करते हुए कि वह सर्फिंग वह गंभीरता से नहीं ले रहे थे। अचानक बेगोना उनके वाहन को रोक लेती है और सैंटी पीछे की सीट पर छिप जाता है। बेगोना पेड्रो के बैकपैक को देखने की मांग करती है और उसे एक इलीगल चीज़ मिलती है। वह पेड्रो और मार्कोस को कार से बाहर निकलने का आदेश देती है और सैंटी को पीछे की सीट पर देखती है। बेगोना सैंटी को पहचानती है और उसके नए पैसों पर हिंट देती है, इसलिए बेगोना तीनों को छोड़ देती है। अपने होटल में वापस आकर सैंटी सुपरमार्केट में काम के लिए देर से उठता है। वह खुद को छिपाने के लिए कपड़ों को ट्रेड करता है, लेकिन गैस स्टेशन पर पेड्रो से मिलता है। पेड्रो सैंटी को नहीं देख पाता है और वह चला जाता है। पहुंचने पर वह अपनी को वर्कर तान्या से माफी मांगता है और मेट से उसका सामना होता है, जो उसे एक रात पहले उसके ठिकाने के बारे में पूछती है। वह उसे सच बताता है, लेकिन वह उस पर विश्वास नहीं करती है। मारियो दिखाई देता है और उसे उसकी सुस्ती के लिए फटकार लगाता है, लेकिन मेट सैंटी को सब कवर करती है। बाद में दिन में सैंटी आरिट्स को देखता है, जो सैंटी को अपनी सर्फिंग में सुधार करने में मदद करने के लिए आता है और वह एक महान सर्फर है। वे समुद्र में अभ्यास करते हैं। आरिट्स कुछ दिनों में सैंटी को बहुत सारे सुझाव और संकेत देते हैं। एक दिन मारियो दोनों को एक साथ देखता है और बेहद कंफ्यूज्ड और चौंक जाता है। उसी रात ही सैंटी को पेड्रो और मार्कोस का फोन आता है और वह उन्हें आरिट्स के साथ अपने समय के बारे में बताता है। उन्हें लगता है कि वह डिप्रेशन के कारण झूठ बोल रहा है और उसे बाहर आमंत्रित करते हैं। वह मना कर देता है। अपने दोस्तों के एक भ्रम के कारण अगले दिन सैंटी रोमुलो की नाव खरीदने के लिए डेमियन के साथ जाता है। रोमुलो हैरान है क्योंकि सैंटी वही है जो नाव खरीद रहा है। आखिरकार सैंटी को एक अच्छा सौदा मिल जाता है और वह नाव का मालिक बन जाता है। उन्होंने रोमुलो से बाथरूम भी साफ करवाया। बाद में डेमियन और सैंटी अपने कुछ इन्वेस्टमेंट्स पर चर्चा करते हैं, लेकिन पेड्रो और मार्को से टकरा जाते हैं। वे सैंटी के अच्छे कपड़ों पर ध्यान देते हैं और वह झूठ बोलता है कि यह कपड़े एक नई नौकरी के लिए कैसे हैं। लेकिन जैसे ही सैंटी पूछने की कोशिश करता है कि वे कैसे हैं, वे लोग उसे याद दिलाते हैं कि वह कुछ समय से उनसे बच रहा है और चले जाते हैं। उस रात सैंटी और मेट के माता-पिता लॉरा और मिगेल को देखकर हैरान रह जाता है। सैंटी अधिक खाने के लिए संघर्ष करता है, जबकि मेट लॉरा के साथ एक फैमिली फंक्शन की चर्चा करती है। मिगेल सस्ती शराब से खुश है, जिसे सैंटी ने महंगी शराब के साथ बदल दिया है। लॉरा ने नोटिस किया कि सैंटी की तबीयत ठीक नहीं है और सैंटी बाथरूम में भाग जाता है। लॉरा मेट से उसकी शादी के बारे में पूछती है और वह झूठ बोलती है और कहती है कि सब कुछ ठीक है। अपनी वापसी पर मिगेल ने सैंटी की फैंसी घड़ी को नोटिस किया। सैंटी कीमत के बारे में झूठ बोलता है, इसलिए मिगेल ने सैंटी को उसके लिए भी खरीदने को कहा। सैंटी का फ़ोन बजना शुरू होता है, लेकिन वह उसका जवाब देने से इनकार कर देता है और यह भी स्वीकार नहीं करता है कि यह फ़ोन उसका है। जवाब देने के लिए दबाव डालने के बाद सैंटी ने मेट के माता-पिता को बताया कि वह तलाक ले रहे हैं।
बाद में होटल के बार में सैंटी क्रिस्टीना को फिर से देखता है और अपना परिचय देने जाता है। थोड़ी चर्चा करने पर उसे पता चलता है कि वह एक प्रोफेशनल एस्कॉर्ट है। वह उसे अपना बिज़नेस कार्ड देती है और चली जाती है। नीचे डंप में घूमते हुए सैंटी अपने दोस्त पेड्रो और मार्कोस को उनके हैंग आउट प्लेस में देखता है। होटल में वापस आकर सैंटी अपने नए गैजेट्स के साथ खेलता है। बावजूद इसके कि उसके पास इतनी संपत्ति है, वह फिर भी अकेला और दुखी होता है। सैंटी अंत में डेमियन को बुलाता है और एक प्लान को शुरू कर देता है। गैस स्टेशन पर पेड्रो को एक महिला संपर्क करती है, जो उसके शरीर की तारीफ़ करती है। पेड्रो बाद में मार्कोस को बताता है कि उसे एक मॉडलिंग कॉन्ट्रैक्ट ऑफ़र किया गया है। सैंटी आता है और अकेला बैठ जाता है, लेकिन पेड्रो और मार्कोस उसे वापस आमंत्रित करते हैं। वे सैंटी को मॉडलिंग के बारे में बताते हैं, जो किसी कारण से हैरान नहीं होता। बाद में मार्कोस अपने दो बच्चों के साथ अपने घर पर बहुत तनाव में होता है। वह बच्चों के साथ चीज़ों को सेटल करने की कोशिश करता है और लोरेना मार्कोस को विरासत प्राप्त करने के बारे में खबर के साथ घर आती है। दूसरी तरफ़ गोल्फ खेलते हुए डेमियन और सैंटी अपने दो दोस्तों के लिए मॉडलिंग और विरासत दोनों योजनाओं पर चर्चा करते हैं। सैंटी ने मारियो को देखा और डेमियन ने खुलासा किया कि मारियो अपने बिज़नेस को बेचने और अपने कर्मचारियों की नौकरी से निकालने के लिए बैंक में आया था। जब मारियो आता है तो सैंटी एक चायदानी के रूप में प्रचन है। यह पूछते हुए कि सैंटी सुपरमार्केट में क्यों नहीं है? सुपरमार्केट में वापस तान्या ने मेट से सुपरमार्केट बंद होने के बारे में पूछा, लेकिन मेट का दावा है कि वे सिर्फ़ अफवाहें हैं। सैंटी ने मेट को जो कुछ पता चला उसके बारे में बताने की कोशिश करी, लेकिन मारियो ने इंटरप्ट कर दिया, जो मेट को बताता है कि उसने गोल्फ कोर्स पर सैंटी को कैसे देखा। मेट सैंटी पर गुस्सा हो जाती है और उसे अपना घर छोड़ने के लिए कहती है। जैसे ही वह सैंटी सुपरमार्केट छोड़ता है, मार्कोस और पेड्रो एक नई कन्वर्टेबल कार में आते हैं। वे सैंटी को ले जाते हैं और खुशी में घुमाते हैं। सैंटी निराश है कि मार्कोस ने अपने परिवार की ज़रूरत की चीज़ें नहीं खरीदी और मार्कोस ने सवाल किया कि सैंटी को इसकी क्यों परवाह है। सैंटी अंततः उन लोगों को बताता है कि यह कार उसके पैसों से खरीदी गई है, लेकिन वे उस पर विश्वास नहीं करते। मार्कोस गलती से कार को एक चट्टान से गिरा देता है और सैंटी नीचे के रास्ते में अपना बड़ा रहस्य को चिल्लाता है। अगली सुबह मेट को मारियो का फ़ोन आता है, इसलिए सैंटी क्रिस्टीना को मेट को जेलस फील कराने के लिए बुलाता है। सैंटी और मेट एक ही समय पर घर पहुँचते हैं। वे दोनों झूठ बोलते हैं कि रियलिटी में क्या हुआ था, अपने नए भागीदारों के साथ खुश होने का नाटक करते हुए। काम पर मेट को अचानक मारियो से सुपरमार्केट के बारे में फ़ोन आता है। वह उन्हें बताती है कि सभी सुपरमार्केट बंद हो रहे हैं, लेकिन झूठ है कि उसने ऐसा होने के रोकने की कोशिश की। सैंटी ने मेट को सहारा देने की कोशिश की और उसे रात के खाने पर आमंत्रित किया। घर पर वापस सैंटी ने घर की सफ़ाई की और मेट के आते ही रात का खाना बनाया। रात के खाने के दौरान सैंटी तलाक के बारे में अपना अविश्वास व्यक्त करता है। वे किस करते हैं और एक दूसरे के साथ किए गए गलत कामों के लिए माफ़ी मांगते हैं।
वह कबूल करता है कि उसने लॉटरी जीती है और मेट को अविश्वास में छोड़ देता है। फिर वह उन सभी चीज़ों को ढूंढती है जो सैंटी ने शेड में छिपाई है और पूछती है कि उसने उसे क्यों नहीं बताया। बाद में मार्कोस और सैंटी पेड्रो के लिए एक पार्टी में शामिल होते हैं, जो अपनी मॉडलिंग के लिए नेगेटिव रिएक्शन से परेशान हैं। मार्कोस और पेड्रो दोनों ने सैंटी को उनके जीवन के बर्बाद होने और छोड़ने के लिए दोषी ठहराया। अगले दिन सैंटी जागता है और डेमियन को कुछ योजनाओं को लागू करने के लिए बुलाता है, जिन पर उसने फैसला किया है। वे मिलते हैं, मामलों को सुलझाते हैं और अलग हो जाते हैं। भावुक हो जाते हैं क्योंकि वे एक दूसरे को फिर से नहीं देखेंगे। लॉरेन मेट के साथ है। मेट को अपनी आधी जीत के लिए सैंटी पर मुकदमा करने के लिए कह रही है। वह अचानक एक संदेश देखती है कि सैंटी की आधी जीत उसके बैंक के खाते में जमा कर दी गई है। वह तलाक के कागजात भी प्राप्त करती है जिसका वह इंतजार कर रही है। हालांकि मेट को पता चलता है कि वह अभी भी सैंटी से प्यार करती है और यहाँ तक कि एक कॉल भी मिलती है कि सुपरमार्केट फिर से खुल रहा है। बाजार पहुंचकर तान्या ने मेट को सूचित किया कि एक रहस्यमयी व्यक्ति ने सुपरमार्केट खरीदा है, क्योंकि डेमियन कुछ डॉक्यूमेंट्स को साइन कर रहा होता है। मेट मारियो को खुशखबरी सुनाने के लिए जाती है, लेकिन दुकान को बेचने के बारे में उसकी सच्ची योजनाओं को सुन लेती है। मारियो ने पलटवार किया कि वह अभी भी सैंटी से प्यार करती है। डेमियन बीच में आता है और उसे बताता है कि मारियो को निकाल दिया गया है। डेमियन उसे यह भी बताता है कि उसे सुपरमार्केट का डायरेक्टर बनाया गया है। मेट सैंटी को खोजने के लिए दौड़ती है, लेकिन बेगोना उसके लिए टिकट लिख रही होती है। सैंटी का नाम सुनकर बेगोना मेट को एयरपोर्ट पर ले जाती है, जहां सैंटी है। मेट सैंटी को खोजने के लिए भागती है, उसे कई बार याद करती है, लेकिन अंत में उसे ढूंढती है और वह उसे थप्पड़ मारती है, लेकिन फिर किस करती है और गले लगा लेती है। एक साल बाद सैंटी और उसके दोस्त एक सभा में होते हैं और मारियो आता है एक अशुभ संदेश के साथ। ऐसी ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और नोटिफिकेशंस को ऑन करें। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।